सो हाय गाइस, कैसे आप सब? मेरा नाम है नितिन और आप सभी का स्वागत है Nitin Meena यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, लॉकडाउन और भी एक्सटेंड हो गया है, टिल सेवनटीन तक ये एक्सटेंड हो गया है। तो इन दिस टाइम में जो डिस्ट्रीब्यूटर है उनको ekyc करने में काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ रही है। तो इन्हीं सारी चीज़ों को देखते हुए सेबी ने तीन टाइप बताए हैं जिससे कि आप अपने जो भी कस्टमर से, क्लाइंट से उनका ekyc करवा सकते हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे, तो पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों, हम बात करते हैं जो पहला तरीका, काफ़ी इजी तरीका, और मैं बताना चाहूँगा आफ्टर लॉकडाउन भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको फिज़िकल मिलना नहीं रहेगा और आपका टाइम भी बच जाएगा, आपका जो क्लाइंट्स है उनका भी टाइम बच जाएगा और वेरिफिकेशन सही से हो जाएगा। तो यहाँ पे जो पहली चीज़ है, आपको पता होगा Digi locker एक ऐप के बारे में सुना होगा आपने, आपने नहीं सुना हो तो मैं बता दूँ ये गवर्नमेंट का ऐप है, थर्ड पार्टी ऐप नहीं है दोस्तों। तो इसमें आपको जनरली क्या करना है, आपके क्लाइंट्स को बोलना है कि आप Digi locker ऐप डाउनलोड करिए। जैसे ही वो ऐप डाउनलोड करेंगे वहाँ पर उनको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद वहाँ पर उनके आधार से रजिस्टर्ड जो मोबाइल नंबर रहता है, I T N number, उस पर एक ओ टी पी आएगा। ओ टी पी जैसे ही वो अपडेट करेंगे, वहाँ पे पुट करेंगे, वहाँ पे उनका लॉगिन सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद वो डीजी ऐप में अपने सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर सकते हैं, लाइक पैन कार्ड कर सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस, जो भी नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स रहते हैं आप उनके उनको लिस्ट भेज दीजिए, वो उस पर अपलोड कर देंगे। वहाँ से जो भी वेरीफाइड डॉक्यूमेंट्स रहेंगे वो आपको शेयर कर देंगे। सेकंड तरीका, अगर मानो अगर कोई भी आपका जो क्लाइंट्स है वो एग्री नहीं होता है कि यार मैं Digi locker यूज़ नहीं करूँगा, तो वहाँ पे फिर आप अलग तरीके से भी वो कर सकते हैं। तो जो सेकंड तरीका आएगा उसमें भी सेम इसी ऐसा ही रहेगा। वहाँ पे आपको ई साइन करना होगा। अभी ई साइन क्या है, यू I D A जो आधार कार्ड जो रहता है वहाँ, वहाँ वेबसाइट पे जाएंगे तो वहाँ पे ई साइन का एक फैसिलिटी मिलता है। ई साइन की फैसिलिटी पे आपको क्या है, सारे डॉक्यूमेंट्स पे जो इलेक्ट्रिकल जो साइन करना है, है ना, इलेक्ट्रॉनिक साइन होने के बाद आपको वही आपको जो भी क्लाइंट्स है उनसे आपको ले लेना है। अच्छा, दोनों मेथड आप कंप्लीट तो करोगे, उसके बाद आपको क्या करना है, जो भी ए एम सी है, आर टी ए है, वहाँ पे आपको मेल के थ्रू ये सारे डॉक्यूमेंट्स भेज देना है। तो इससे क्या रहेंगे, ये अप्रूव डॉक्यूमेंट रहेंगे और इसमें आपको फिज़िकल मिलने की ज़रूरत नहीं है, तो आपका टाइम भी सेव हो जाएगा। अगर थर्ड दोनों चीज़ कस्टमर नहीं रेडी होता है क्लाइंट्स के, नहीं मैं दोनों चीज़ें नहीं कर सकता, तो थर्ड ऑप्शन ये है कि आप एम सी आर टी के साइट पे कस्टमर अपने साइट से पैन कार्ड, एड्रेस प्रूफ या कैंसिल चेक जो भी रहता है नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देंगे, वो आप उनको गाइड कर दीजिएगा। पर्टिकुलर एम सी की साइट पे ये सारे ऑप्शन अवेलेबल है। वहाँ पे जैसे ही वो ये सारी चीज़ें अपलोड कर देता है, उसके बाद वहाँ पे एक आपको उनको कस्टमर को एक एक्सेस देना होगा। एक्सेस में ईजीली ये रहेगा कि वो वेब कैम अगर या फिर स्मार्टफोन का जो कैमरा रहता है उसका आपको अलाउ करना रहेगा, तो वहाँ पे कैमरा ऑन हो जाएगा और लाइव वीडियो रिकॉर्ड होना आपका स्टार्ट हो जाएगा। ड्यूरिंग दिस आपको क्या करना है, जो भी डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड करें आपको फिज़िकली वहाँ पे शो करना है कि अपने हाथ में लेके ताकि वहाँ पे वेरीफाई हो जाए। तो ये तीन स्टेप है इससे कि आप वेरिफिकेशन कर सकते हो। अगर आपको और भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप नीचे कमेंट करके बताइएगा, तो हम उस पर आगे बात करेंगे, उस पर मैं आपको और भी वीडियो बना के दे सकता हूँ। दोस्तों अगर आपको और भी कुछ टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा, विथ आपके नाम के साथ में अगले वीडियो में वो ही टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगा। So thank you very much. Please video को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस न्यूज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।